हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले लिनक्स के डायरेक्टरी स्ट्रक्चर के बारे में। अब वो चाहे लिनक्स हो, यूनिक्स हो, काली हो, सबके सिमिलर ही डायरेक्टरी स्ट्रक्चर हैं। तो आगे बढ़ने से पहले हम ये समझ लेते हैं डायरेक्टरी स्ट्रक्चर होता क्या है। जब भी हम फाइल्स को ऑर्गेनाइज करने की बात करते हैं, उनको एक जगह संभाल के रखने की बातें करते हैं, उसी को ही हम स्ट्रक्चर बोलते हैं। तो ये हमारा कुछ स्ट्रक्चर होता है लिनक्स का। अब इसमें अगर आप सबसे पहले देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपका रूट आ रहा है, फॉरवर्ड स्लैश, और उसके बाद कुछ डायरेक्टरीज आ रही हैं। इन्हीं डायरेक्टरीज के बारे में हम एक एक करके बात करेंगे कि अगर हम लिनक्स यूज़ कर रहे हैं तो हम बोलते हैं डायरेक्टरीज, अगर हम विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं तो हम बोलते हैं फोल्डर। तो सबसे पहले बात करते हैं फॉरवर्ड स्लैश की। अब जो हमारा स्ट्रक्चर होता है उसमें सबसे पहले जो हायरार्की में होता है वो फॉरवर्ड स्लैश होता है। मतलब हमारी जो भी सारी फाइल्स हैं, जो भी हमारा स्ट्रक्चर बनेगा वो यहाँ से स्टार्ट होगा, मतलब इसके पीछे कुछ भी नहीं है। अगर आप पीछे चल के देखोगे यहाँ पे तो इसके ऊपर कुछ भी नहीं है, सारी चीज़ें बस यहीं से स्टार्ट हो रही हैं। जो हमारा बेस पॉइंट होता है वो हमारा फॉरवर्ड स्लैश होता है, जिसको हम रूट बोलते हैं। सो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा करंट पाथ है जो फॉरवर्ड स्लैश है, और उसके बाद जो डायरेक्टरीज हैं वो सारी यहाँ पर आ रही हैं। तो यही हमारी बेस डायरेक्टरी है। अगर इसको हम यूआई में देखें तो यूआई में ये कुछ ऐसा दिखेगा, सारे फोल्डर्स यहाँ पर आ रहे हैं और जो बेस पाथ आ रहा है वो एक फॉरवर्ड स्लैश आ रहा है यहाँ पर। अब क्या होता है यहाँ पर कि इस डायरेक्टरी के अंदर, ये जो फॉरवर्ड स्लैश डायरेक्टरी है, अगर इसके अंदर कोई भी चेंजेस करने हैं तो जो रूट यूजर होगा वो ही चेंजेस कर सकता है। जो लोकल यूजर होते हैं, नॉन प्रिविलेज यूजर होते हैं, वो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। जैसे मैं आपको एक चीज़ करके दिखाता हूँ, एक फाइल मैं क्रिएट कर रहा हूँ यहाँ पर, और आप देख सकते हैं जो फाइल है यहाँ पर क्रिएट हो गई है हमारी, और अभी मैं यहाँ पर रूट यूज़र हूँ। इसको हम चेक भी कर सकते हैं, ये जो मेरी आईडी है यहाँ पर ज़ीरो है, ज़ीरो से आइडेंटिफाई हो जाता है कि हम रूट यूज़र हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं फिर से यहाँ पर रूट डायरेक्टरी में आ गया हूँ। अब मैं यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ फाइल एक, बट मैं यहाँ पे नहीं कर पा रहा हूँ, परमिशन डिनाइड बोल रहा है। क्यों? क्योंकि जो रूट डायरेक्टरी होती है उसमें केवल रूट यूज़र जो होते हैं वही चेंजेस कर सकते हैं, बाकी जो नॉन प्रिविलेज यूज़र है वो उसमें बिल्कुल चेंजेस नहीं कर सकते। अब बात करते हैं रूट डायरेक्टरी के बारे में। रूट यूज़र जो होता है हमारा वो आके चेंजेस कर सकता है, मतलब सॉर्ट ऑफ आप इसको ये कह सकते हैं कि ये इसका प्ले ग्राउंड है, यहाँ पे आके फाइल क्रिएट कर सकता है, डिलीट कर सकता है, मैनिपुलेट कर सकता है, मतलब अपने हिसाब से इसको जो भी चीज़ें करनी है। अब यहाँ पर कई लोग क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये भी हम रूट डायरेक्टरी बोल रहे हैं और यहाँ पर जो ये रूट है हम इसको भी रूट बोल रहे हैं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है कि जो पहले के लिनक्स सिस्टम्स आते थे उसमें ये होता था कि पहले ये रूट डायरेक्टरी नहीं होती थी, पहले केवल ये फॉरवर्ड स्लैश होता था, और जो रूट यूजर अगर कुछ वो क्रिएट भी करना होता था, कोई इसको फाइल में भी चेंजेस करने, तो वो यहीं ही करता था, पहले ये रूट फोल्डर नहीं होता था। बट अब क्या होने लगा है कि हमारे पास एक रूट डायरेक्टरी होती है जो स्पेसिफिक रूट यूजर के लिए होती है, कि अगर उसको कोई भी अब स्पेसिफिक काम करना है तो वो रूट डायरेक्टरी के अंदर ही आके करेगा, बाहर नहीं करेगा। अब आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर मैं रूट डायरेक्टरी के अंदर हूँ। अब मैं जो चाहूँ यहाँ पर वो सारी चीज़ें कर सकता हूँ।
मैं यहाँ पे फाइल भी क्रिएट कर पा रहा हूँ, मैं उसको रीड भी कर पा रहा हूँ। अभी कंटेंट नहीं है इसलिए हम यहाँ पे कुछ नहीं देख पा रहे हैं। अब यही चीज़ मैं करता हूँ दूसरे यूज़र के साथ। अब यहाँ पे मैं लोकल यूज़र हूँ, नॉन प्रिविलेज यूज़र, और यहाँ पे मैं रूट यूज़र हूँ। तो यहाँ पे मैं रूट में जा भी पा रहा हूँ, बट यहाँ से जब मैं ट्राई कर रहा हूँ तो वो बोल रहा है परमिशन डिनाइड, मतलब जो लोकल यूज़र है वो रूट यूज़र की डायरेक्टरी में नहीं जा सकता और वहाँ पे जाके वो कोई भी मैनिपुलेशंस परफॉर्म नहीं कर सकता है। अब बात करते हैं होम डायरेक्टरीज के बारे में। अब क्या होता है, अगर आप कोई भी यूज़र क्रिएट करते हैं तो उसकी एक अपनी डायरेक्टरी होती है। इसमें यूज़र की जो फाइल्स होती हैं वो सेव होती हैं, या यूज़र्स की पर्सनल सेटिंग होती है वो होती हैं इसमें यहाँ पर आपकी। और ये जो डायरेक्टरीज होती हैं ये एक यूज़र से सेपरेट होती हैं। मतलब अगर एक यूज़र हमारा अंकित है तो दूसरा यूज़र जॉन होगा, मतलब ये दोनों जो डायरेक्टरीज होंगी ये एक दूसरे से डिफर करेंगी। मतलब ये वाला यूज़र यहाँ पे आके कुछ नहीं कर सकता और ये वाला यूज़र ऊपर जाके कुछ नहीं कर सकता। अब आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो है ये मेरी डायरेक्टरी है, ये जो अंकित यूज़र है इसकी ये होम डायरेक्टरी है। अब ये कोई भी चीज़ चाहे यहाँ पर तो उसको क्रिएट कर सकता है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, और रिमूव भी कर सकता है। तो ये इसकी अपनी पर्सनल डायरेक्टरी होती है। ऐसे ही हमारे यूज़र्स जो होते हैं उनकी होती है। अब थोड़ा सा मैं पीछे चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये होम डायरेक्टरी है। अब इसके अंदर जितने भी हमारे यूज़र होंगे उन सबकी डायरेक्टरीज आएंगी। अब जैसे मेरे पास एक ही यूज़र है तो यहाँ पे मेरा एक ही फोल्डर आ रहा है। अब जैसे आपके पास मल्टीपल यूज़र्स होंगे तो उनकी मल्टीपल डायरेक्टरीज यहाँ पर आएंगी। अब बिन डायरेक्टरी के बारे में बात करते हैं। इस डायरेक्टरी के अंदर क्या होता है, वो सारी कमांड्स होती हैं जो एक सिस्टम को हमें चलाने के लिए जिनकी ज़रूरत पड़ती है। अब वो चाहे नॉन प्रिविलेज यूज़र को चाहिए हो या चाहे वो एडमिन यूज़र को चाहिए हो, वो सारी कमांड्स ही सबके लिए अवेलेबल होंगी यहाँ पर। अब आप यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पे आपकी सारी कमांड्स आ रही हैं जो सारे यूज़र्स के लिए अवेलेबल है। कोई भी यूज़र इन कमांड्स को कहीं पे भी यूज़ कर सकता है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है उस पर। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपकी सीपी कॉपी की कमांड आ रही है आपकी, यहाँ पे कर्ल आ रहा है, कर्ल जो टूल होता है हमारा। उसके बाद जो आपका मैन पेज होता है, मैन की कमांड आ रही है, एस एस एच आपका आ रहा है यहाँ पर। तो ये सारी जो कमांड्स होती हैं सारे यूज़र्स के लिए अवेलेबल होती हैं और कोई भी इनको यूज़ कर सकता है, इनके ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होती। अब बात करते हैं एस बिन के बारे में। एस बिन का मतलब क्या होता है, सिस्टम बाइनरीज। इसके अंदर क्या होता है, सारी बाइनरीज फाइल्स होती हैं, सारी वो कमांड्स होती हैं जो एक एडमिनिस्ट्रेटर को चलाने के लिए चाहिए होती हैं। अब ये नॉर्मल जो कमांड्स अभी हमने थोड़ी देर पहले देखी उनसे ये थोड़ी सी अलग होती हैं, आपको इनको चलाने के लिए रूट यूजर ही बनना पड़ेगा। अब मेजरली हम इनको दो कामों के लिए यूज़ करते हैं, या तो हमें कुछ मेजर चेंजेस करने हो कॉन्फ़िगरेशन फाइल में, या फिर हमें कुछ सिस्टम का मेंटेनेंस का देखना हो। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारी जो कमांड्स आ रही हैं, एग्जाम्पल के लिए ये इप टेबल्स क्या होता है, आईपी टेबल्स जिसको हम बोलते हैं, ये हमारी फायरवॉल होती है लिनक्स की, जो पैकेट को अलाउ और डिनाई करती है रूल्स के हिसाब से। तो अगर मैं इसको एक्सेस करने की कोशिश करूँ तो मैं यहाँ पे इसको कर पा रहा हूँ। मेरा जो राइट साइड है ये मेरे नॉर्मल यूज़र है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ पे आ रहा है permission denied, you must be root. तो ये जो एस बिन वाली जो कमांड्स होती हैं ये केवल रूट यूजर के लिए होती हैं। अगर आप चाहें तो नॉर्मल को अलाउ कर सकते हैं स्पेशल पर्पस के लिए, बट नॉर्मली क्या होता है ये सारी एडमिनिस्ट्रेटर के लिए कमांड्स ही होती हैं, नॉर्मल यूजर के लिए नहीं होती हैं ये। सो, अब बात करते हैं प्रॉक के बारे में, जो कि हमारा होता है प्रोसेस इन्फॉर्मेशन। इसके अंदर क्या होता है कि जब भी आप कोई एप्लीकेशन रन करते हैं या आपका सिस्टम चल रहा है, आपके प्रोसेसर यूज़ हो रहे हैं, आपका कर्नल यूज़ हो रहा है, उसकी सारी डिटेल्स जो होती हैं आपको इस डायरेक्टरी में मिल जाएंगी। अब आप यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं ये यहाँ पे आईडी आ रही है। अब कई बार क्या होता है जो हमारे प्रोग्राम्स चलते हैं उनको सेट ऑफ आईडी मिल जाती है, प्रोसेस आईडी जो होती है, और उसके हिसाब से यहाँ पे डायरेक्टरीज बन रही हैं और आप यहाँ पे फाइल्स भी देख सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम देख लेते हैं यहाँ पर मेमोरी इन्फो। अब जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे मेमोरी के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, कितनी अवेलेबल है, कितनी फ्री है, टोटल कितनी है, बफर में कितनी है, कैश कितनी हो रखी है। तो ये सब सारी डिटेल्स होती हैं आपकी, ये प्रोसेस वाली डायरेक्टरी में होते हैं जो प्रॉक डायरेक्टरी होती है हमारी। अब बात करते हैं बूट के बारे में। अब जब भी आपका सिस्टम ऑन होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम आपका मेमोरी में आता है, तो उससे रिलेटेड जितनी सारी फाइल्स होती हैं वो आपकी इस डायरेक्टरी में होती हैं। क्योंकि कर्नल आपका अगर कोई भी चीज़ रन करना स्टार्ट करता है तो उससे पहले कुछ प्रोसेस होते हैं उनको वो फॉलो करता है, तो उनसे रिलेटेड जो फाइल्स होती हैं वो सारी आपकी इस डायरेक्टरी में होती हैं। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमारा ग्रब बूट लोडर होता है उसकी डिटेल्स हैं हमारे पास यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ पे कुछ कॉन्फ़िगरेशंस फाइल हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पे सेल्फ टेस्ट की बात हो रही है। अब बात करते हैं नेक्स्ट डेव की, जिसको हम डिवाइस फाइल्स भी बोलते हैं। इसको समझने से पहले एक चीज़ समझते हैं, लिनक्स के अंदर सारी चीज़ें तीन चीज़ों में डिवाइडेड होती हैं। सबसे पहला फाइल होता है, दूसरा डायरेक्टरी होता है और तीसरा डिवाइस फाइल्स होता है। फाइल्स आपको पता ही है कैसी होती है, प्लेन टेक्स्ट फाइल होगी, बाइनरी फाइल होगी आपकी, डायरेक्टरीज आपको पता है फोल्डर्स जो होते हैं हमारे। उसके बाद होता है हमारा डिवाइस फाइल्स। अब डिवाइस फाइल जो होती है हमारी स्पेशल टाइप की फाइल होती है जो कि हमारा एक इंटरफेस होता है, जो हमारा हार्डवेयर होता है और हमारा जो सॉफ्टवेयर होता है उनके बीच में जो इंटरफेस का काम करता है वो काम हमारा डेव करता है। अब जो डेटा होता है हमारे पास दो तरीके से ट्रांसमिट होता है हार्डवेयर में। पहला होता है हमारे पास ब्लॉक, दूसरा होता है हमारे पास कैर। ब्लॉक में क्या होता है, डेटा हमारा चंक्स में जाता है और कैर में क्या होता है, कैरेक्टर में जाता है। अगर कैरेक्टर का एग्जाम्पल देखेंगे हम तो हमारा माइक और स्पीकर, जिसमें हमारा जो डेटा होता है वो कैरेक्टर वाइज जाता है। और अगर हम ब्लॉक की बात करेंगे तो ब्लॉक के केस में हमारा हो गया हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क में डेटा हमारा जब भी जाता है वो हमारा ब्लॉक की तरह से जाता है हमेशा। अब आपको यहाँ पे एस डी ए वन और एस डी ए टू जो दिख रहा है ये हमारी हार्ड डिस्क है, जिसकी डिटेल्स जो है हमारे पास वो यहाँ पर दी गई हैं। अगर हम यहाँ पे देखें तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है। बी का मतलब बेसिकली होता है ब्लॉक, तो हमारा जो हार्ड डिस्क होता है वो ब्लॉक साइज में डेटा लेता है और डेटा देता है, तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बाद जो यहाँ पे पोर्ट्स की बात हो रही है वहाँ पे आप देखिए यहाँ पे सी आ रहा है, सी का मतलब यहाँ पे बेसिकली होता है कैरेक्टर। अब बात करते हैं माउंट की, जिसको हम शॉर्ट में एम एन टी भी बोलते हैं। इस डायरेक्टरी के अंदर क्या होता है, अगर आप एक्सटर्नल हार्ड डिस्क अपने सिस्टम में लगा रहे हैं, उसको एक्सेस करना चाहते हैं, तो जब भी आप उसको लगाएंगे और उसको जब माउंट करेंगे तो उसकी जो डिटेल्स होती हैं आपकी वो सारी माउंट में आती हैं।
अब यहाँ पे मेरे पास कुछ माउंटेड नहीं है, इसलिए मेरे पास यहाँ ब्लैंक आ रहा है यहाँ पर, बट अगर आप कुछ माउंट करेंगे तो आपके पास यहाँ पर उसकी डिटेल जो होगी वो आ जाएगी। अब नेक्स्ट बात करते हैं मीडिया की। अब आप कोई भी रिमूवेबल डिवाइस अगर अपने सिस्टम में लगाते हैं, चाहे वो सी डी रोम भी हो सकता है, चाहे वो फ्लॉपी डिस्क भी हो सकता है, या फिर वो पेन ड्राइव भी हो सकती है, उसकी सारी डिटेल्स जो होती हैं वो मीडिया जो डायरेक्टरी होती है हमारी उसके अंदर होती हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे जो सी डी रोम की डिटेल है मेरी वो आ रही है। नेक्स्ट बात करते हैं ई टी सी के बारे में, जिसको हम एडिटेबल टेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन भी बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, जो हमारी एप्लीकेशंस होती हैं, जो हमारी कमांड्स या जो हमारे टूल्स होते हैं, उसकी जो कॉन्फ़िगरेशंस फाइल होती हैं वो इसके अंदर होती हैं। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐड यूजर आपको कॉन्फ़िगरेशन बता रहा है ऐड यूजर का। अगर हम एक यूजर को ऐड करते हैं तो उसके बारे में यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन जो उसकी डिटेल है वो बताई जा रही है। फर्स्ट यूआईडी यहाँ से स्टार्ट होगी, लास्ट यूआईडी इतनी होगी। यहाँ पे आपको सारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल मिल जाएंगी। एक यहाँ पे जो आपने नॉर्मल देखे हो गया आपके होस्ट, यहाँ पे आपको क्या है होस्ट की डिटेल्स जो होती हैं वो आ जाती हैं। ये देखिए यहाँ पे जो मेरा लोकल एड्रेस है उसकी डिटेल्स आ रही है यहाँ पर। सर्विस डेटा के अंदर क्या होता है, जो आपकी एप्लीकेशंस होते हैं यूजर स्पेसिफिक, जैसे हो गया हमारा F T P, T F T P हो गया हमारा, या आपका डब्ल्यू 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 हो गया, उसके बाद आपका आर सिंक हो गया, उसकी जो यूजर स्पेसिफिक डिटेल्स होती हैं वो आपको इस फोल्डर में मिलेंगी। अब जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास तो कुछ भी नहीं है इसलिए यहाँ पर ब्लैंक आ रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं सिस के बारे में, जिसको हम सिस्टम बोलते हैं। इसके अंदर आपके कर्नल से रिलेटेड, आपके हार्डवेयर से रिलेटेड वो सारी डिटेल्स होंगी, वो सारे वर्जन्स होंगे जो आपको चाहिए होंगे। या आपको क्या करता है, ये आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है जो भी आपका हार्डवेयर होता है उसके बारे में। तो हार्डवेयर से रिलेटेड आपको अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो वो आपको सिस डायरेक्टरी में मिल जाएगी। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे फर्मवेयर के बारे में डिटेल आ रही है, हाइपरवाइजर जो हो गया हमारा, कर्नल हो गया, और मॉड्यूल्स जो होते हैं हमारे उसके बारे में आ रहा है, ब्लॉक के बारे में आ रहा है, बस जो होती है हमारी डेटा ट्रांसमिट करने के लिए उसके बारे में आ रहा है यहाँ पे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर ब्लूटूथ की डिटेल आ रही है। तो चलिए एक बार देखते हैं इसको। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं उसका कोड साइज आ रहा है, उसका इनिट साइज आ रहा है, उसका उसके बाद सेक्शन के बारे में बताया जा रहा है, उसका वर्जन भी है यहाँ पे। जो मेरा ब्लूटूथ है उसका जो वर्जन है वो 2.22 है। तो ऐसे ही आपके हार्डवेयर से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डिटेल चाहिए होगी तो वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। जैसे यहाँ पे साउंड के बारे में डिटेल दी गई है, यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं आपको इंटेल के बारे में डिटेल दी गई है जो मेरा प्रोसेसर है। नेक्स्ट बात करते हैं लिब के बारे में, जिसका मतलब होता है सिस्टम लाइब्रेरीज। अब क्या होता है, जब भी आप कोई एप्लीकेशन को रन करते हैं उस एप्लीकेशन को चलने के लिए कुछ लाइब्रेरीज चाहिए होती हैं। लाइब्रेरीज को अगर हम विंडोज़ की टर्म्स में बात करें तो उसको हम डायनामिक लिंक लाइब्रेरी जो होती है हमारी, जो रन टाइम पे हमें चाहिए होती है, उन्हीं को ही हम लाइब्रेरीज बोलते हैं बेसिकली। तो उससे रिलेटेड जो डिटेल्स होती हैं आपकी वो लिब में मिलेंगी। मतलब अगर आप कोई भी एप्लीकेशन रन कर रहे हैं तो उनकी डेफिनेटली लाइब्रेरीज होंगी, और वो लाइब्रेरीज आपको कहाँ पर मिलेंगी, लिब डायरेक्टरी के अंदर मिलेंगी। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब जैसा ये अपाची 2 जो सर्वर है उससे रिलेटेड जो डिटेल है वो यहाँ पे आ रही है। जो अपाची हमारा सर्वर है उसको रन करने के लिए इन सारी लाइब्रेरीज की ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी लाइब्रेरीज हैं जो उसको रन करने में उसकी हेल्प करती हैं।
ऐसे ही आपका जो भी टूल है उसकी आप लाइब्रेरीज यहाँ पे जाके वेरीफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं टेम्प के बारे में। अब इसका मतलब क्या होता है, टेम्परेरी फाइल्स। अब कई बार क्या होता है कि जब आपका प्रोग्राम रन होता है तो उसको चलने के लिए कुछ टेम्परेरी फाइल्स जो होती हैं उसको क्रिएट करनी पड़ती हैं। और ये टेम्परेरी फाइल्स क्या होती हैं, ये आपका जो प्रोग्राम चलता है वो क्रिएट करता है और जब वो सक्सेसफुल एग्जीक्यूट हो जाता है या जब उसका प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद उस फाइल को डिलीट कर देता है। या आप अक्सर देखेंगे आप जब भी सिस्टम को स्टार्ट करेंगे उसके अंदर की जो भी फाइल्स होती हैं वो सारी रिमूव हो जाती हैं और फोल्डर जो होता है वो आपका फिर से एम्प्टी हो जाता है। अब ये मेरी टेम्प फाइल के अंदर डिटेल्स आ रही हैं जो सर्विसेज कुछ इन फाइल्स को यूज़ कर रही हैं। आपके पास भी कुछ एक्स्ट्रा सर्विसेज आ रही होंगी, अगर आपको उनके बारे में नहीं पता तो उनको डिलीट नहीं करना, क्योंकि कई बार क्या हो सकता है आपका सिस्टम भी क्रैश हो सकता है उसकी वजह से। अब नेक्स्ट डायरेक्टरी के बारे में बात करते हैं जो कि है हमारी यूजर, जिसको हम यूजर प्रोग्राम्स भी बोलते हैं। इस डायरेक्टरी के अंदर क्या होता है, जो हमारा डेटा होता है वो रीड ओनली होता है। इसके अंदर आपको बाइनरीज भी मिल जाएंगी, लाइब्रेरीज भी मिल जाएंगी, डॉक्यूमेंटेशन भी मिल जाएगी, आपको सोर्स कोड भी मिल जाएगा। आपको कई बार आपको ऐसी फाइल्स भी मिल जाएंगी जो हम दूसरे यूजर के साथ भी शेयर कर रहे होंगे। अब ये हमारी यूजर डायरेक्टरी है, इसके अंदर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको बिन मिल जाएगा, इसके अंदर आपकी बाइनरी फाइल्स होती हैं। उसके बाद आपका होता है इंक्लूड, इसके अंदर क्या होता है आपका सी का जो कोड होता है उसको इंक्लूड करते हैं, उसकी सारी डिटेल्स होती हैं। उसके बाद आपका लिब, मतलब जिसके अंदर आपकी जो लाइब्रेरीज होती हैं वो सारी आपको मिल जाएंगी। 32 आर्किटेक्चर के लिए भी मिल जाएंगी आपको, 64 आर्किटेक्चर के लिए भी मिल जाएंगी। उसके बाद होता है आपका एसबिन, जो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की बाइनरी फाइल्स होती हैं वो भी सारी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। और कई बार क्या होता है डीमंस भी आपको मिल जाएंगे जो नेटवर्क सर्विसेज के लिए यूज होता है। और नेक्स्ट डायरेक्टरी जो है हमारी शेयर की, इसके अंदर क्या होता है जो शेयर डेटा होता है अमंग यूजर्स वो आपको मिल जाएगा यहाँ पर। और जो एसआरसी है इसका मतलब होता है सोर्स कोड। अब यहाँ पे कई बार क्या होगा लिनक्स का कर्नल का जो होगा सोर्स कोड मिल जाएगा, या आपको हेडर फाइल्स मिल सकती है यहाँ पे, या फिर आपकी डॉक्यूमेंटेशन भी यहाँ पर हो सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं वेर के बारे में, जिसको हम वेरिएबल फाइल्स भी बोलते हैं। अब इस डायरेक्टरी के अंदर क्या होता है, कुछ फाइल्स होती हैं जो टाइम टू टाइम चेंज होती रहती हैं, मतलब वो मिनट्स के अंदर भी चेंज हो सकती हैं, वो सेकंड्स के अंदर भी चेंज हो सकती हैं। जैसे कि आपके लॉग्स हो गए, या स्पूल फाइल्स हो गई आपकी, या टेम्परेरी ईमेल फाइल हो गई आपकी, या कैश हो गया, वो सारी चीजें जो होती हैं वो आपकी वेर डायरेक्टरी के अंदर आपको मिलेंगी। अब जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मेरी वेर डायरेक्टरी है और उसकी ये सारी डिटेल्स हैं। अब यहाँ पे बैकअप जो हमारी फाइल होती है उसकी डिटेल होती है, और जो कैश किया हुआ डेटा होता है एप्लीकेशंस का वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जैसा कि आप ये देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद हमारी जो लिब होती है, को जो एप्लीकेशन की करंट स्टेट होती है उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर मिलेंगी। उसके बाद जो आपका लोकल डेटा होता है उसकी डिटेल्स आपको लोकल डायरेक्टरी में मिल जाएंगी। उसके बाद आता है आपका लॉक। अब लॉक के अंदर क्या होता है कि अगर आपकी कोई फाइल है वो एक एप्लीकेशन यूज कर रही है तो उस फाइल को वो लॉक कर देता है सो that कि दूसरी जो है उसके अंदर मैनिपुलेशन ना कर पाए, चेंजेस ना कर पाए, तो उसकी जो सारी डिटेल्स होती है वो लॉक डायरेक्टरी में होती है आपकी। उसके बाद होता है आपका लॉग्स। अब कई बार क्या होता है कि आप किसी एप्लीकेशन पे काम कर रहे हैं, वो क्रैश हो गई, अपडेट नहीं हो पा रही या कुछ उसमें चल नहीं रहा है, तो उसके जो लॉग्स क्रिएट होते हैं वो यहाँ पर क्रिएट होते हैं। उसके बाद जो यूजर का मेल डिटेल्स होता है वो आपका मेल डायरेक्टरी में होता है यहाँ। और उसके बाद जो एक्स्ट्रा एड ऑन पैकेजेस होते हैं वो आपके इस डायरेक्टरी में होते हैं ऑप्ट में। उसके बाद आपका आता है टेम्प। टेम्प के अंदर क्या होता है, जो आपकी टेम्परेरी फाइल्स होती हैं वो सारी आपकी यहाँ पे आ जाती हैं। उसके बाद बात करते हैं रन के बारे में। रन में क्या होता है कि अगर आपका सिस्टम रीबूट हुआ है, रीबूट होने के बाद की डिटेल्स जो सारी होती है वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। जो नेक्स्ट है हमारा स्पूल, ये भी आपकी क्या करता है, यूजर की जो मेल डिटेल्स होती है उन्हीं को बताता है ये।
नेक्स्ट बात करते हैं ऑप्ट के बारे में, जिसको हम optional applications add on packages भी बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, अगर आप कोई थर्ड पार्टी इंस्टॉल कर रहे हैं टूल, तो उसकी जो डिटेल्स होती हैं उस डायरेक्टरी में आती हैं आपकी। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरी कुछ थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस है जिनकी डिटेल्स यहाँ पे इस फोल्डर में आ रही है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना है, शेयर तो बिल्कुल बनता है, और सब्सक्राइब तो मुझे पता है आप जरूर करने वाले हैं।